हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर आप सबका स्वागत है हमारे Scatter Knowledge चैनल में, जिसमें आज आपको पढ़ाने वाले हैं कंपटीशन से रिलेटेड Mathematics. फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि साधारण ब्याज की किस दर से नौ सौ पच्चीस रुपये का पाँच वर्ष में मिश्र धन ग्यारह सौ दस रुपये हो जाएगा। तो आपसे रेट पूछा गया है, तो हमको एस आई गिवन है यहाँ पर, क्योंकि हमको जब टोटल अमाउंट गिवन है और प्रिंसिपल भी गिवन है तो इनका जो डिफरेंस होगा वो सिंपल इंटरेस्ट यानी एस आई होगा। तो एस आई इक्वल टू हम यहाँ से फाइंड कर सकते हैं A minus P, that is eleven hundred ten minus nine hundred twenty five. इनका जब डिफरेंस हम निकालेंगे तो जैसे यहाँ पर अगर ग्यारह सौ ही होते उसमें से नौ सौ पच्चीस कम करते तो वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव बचता, लेकिन टेन हमने यहाँ पर छोड़ दिए तो वो टेन यहाँ पर एडिशन करते वन हंड्रेड एट्टी फाइव। ये हमको सिंपल इंटरेस्ट मिल गया। जब सिंपल इंटरेस्ट मिल गया तो एस आई इक्वल टू होता है जो गिवन हो उसी का फार्मूला लगा, तो एस आई इक्वल टू होता है P R T upon hundred. हमें से यहाँ हमें यहाँ से आर फाइंड करना है, तो आर के लिए हो जाएगा S I into hundred upon P T. अब आप इनको सॉल्व कर लीजिएगा। एस आई है one hundred eighty five into hundred, P है nine hundred twenty five into five, five से ये कैंसिल करेंगे थ्री और ये seven, thirty seven times one hundred eighty five five से कैंसिल हो रहे हैं, ये ट्वेंटी फाइव से कैंसिल कर दीजिएगा फोर टाइम्स, और ये ट्वेंटी फाइव से कैंसिल कर देंगे ट्वेंटी फाइव थ्री या सेवेंटी फाइव यानी पचहत्तर, और सत्रह बच गए सेवनटीन और फाइव और तो वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव यानी सेवन टाइम्स। एक सौ पचहत्तर में पच्चीस की टेबल फिर सेवनटीन टाइम्स जाएगी। अब आप देखिएगा ये seven twenty thirty seven thirty seven cancel हो रहे हैं, हमारे पास आ गया फोर, दैट इज फोर परसेंट की रेट से नौ सौ पच्चीस रुपये पाँच वर्ष में ग्यारह सौ दस हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा two hundred fifty six plus two twenty five point six, number वही है, पॉइंट में हम बदलते रहे, एडिशन है, फिर इसका एडिशन है, फिर इसका एडिशन है, फिर इसका इसके साथ मल्टीप्लाई है, तो यहाँ पर भी टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स ही लिखा हुआ है, पॉइंट टू फाइव सिक्स और इंटू है। अब देखिएगा इस क्वेश्चन को करने के लिए करना क्या है कि हमें पहले इनका मल्टीप्लाई करना है, फिर इसमें एडिशन, फिर इसमें एडिशन, फिर इसमें एडिशन। तो अगर हम इसको बेसिक मेथड से ही करते रहेंगे तो ये क्वेश्चन बहुत टाइम लेने वाला है। तो उस टाइम से बचने के लिए हम क्या करें, ये क्वेश्चन जल्दी से जल्दी हो पाए। तो आपके पास एक दूसरा तरीका भी होता है कि आप इनका डी एस फाइंड कर लीजिएगा, डिजिट सम, इनका सबका डिजिट सम फाइंड करेंगे तो ये आपका हो रहा है, यहाँ से सबका सेम ही है, एक का निकाल लीजिएगा तो ये हो रहा है eleven five six eleven, eleven का टू और टू और यानी फोर, ये भी फोर है, यहाँ भी फोर है, यहाँ भी फोर है और यहाँ भी फोर है। यहाँ जो जो साइन हो रहे हैं उनका उस हिसाब से करते जाइएगा। यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है तो सिक्स फोर फोर या सिक्सटीन यानी सेवन हो गया, सेवन में फोर का एडिशन करेंगे इलेवन हो गया, टू टू में फोर का एडिशन करेंगे सिक्स, और सिक्स में जब फोर का एडिशन करेंगे तो हो जाएगा टेन, यानी वन आ रहा है। एक बार आप चेक कर सकते हैं, सबका फोर ही फोर हो रहा है, तो यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन में फोर का एडिशन करेंगे ट्वेंटी हो जाएगा, ट्वेंटी फोर का एडिशन करेंगे ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ट्वेंटी फोर में फिर फोर का एडिशन करेंगे ट्वेंटी एट हो जाएगा, ट्वेंटी एट को फिर करेंगे तो टू प्लस एट टेन यानी वन। तो ये जो गिवन नंबर है इसका जो डी एस आ रहा है वो वन आ रहा है, तो इसमें जिसका डी एस वन आएगा वही हमारा जवाब होगा। देख लीजिएगा आप, इधर के सब सेम है, लेफ्ट पॉइंट से लेफ्ट हैंड की तरफ डी एस सबका सेम है, यानी eight plus two ten one और यानी फाइव ही आ रहा है, इधर सबका फाइव है, तो बार बार निकालने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अब आप इधर फाइंड कर लीजिएगा, जिनका एडिशन नाइन हो रहा हो उन्हें हम छोड़ देंगे। देखिएगा थ्री प्लस सिक्स, वो सिक्स प्लस थ्री नाइन छोड़ दीजिएगा। नाइन कभी हम डीएस की क्लास जब लेंगे तो आपको बताएंगे नाइन क्यों छोड़ना है। कहने मतलब ये है कि किसी नंबर का डीएस या डीएसएम फाइंड करने का मतलब ही है कि वह नंबर नाइन से डिविजिबल है कि नहीं है। तो नाइन हो रहा है, इसका मतलब नाइन से डिविजिबल छोड़ते जाएंगे, तो थ्री सिक्स और थ्री छोड़ दीजिए, नाइन हो रहे, और ये क्या हो रहा है इलेवन, छः पाँच ग्यारह, इलेवन का क्या हुआ टू, टू वो है और फाइव ये तो सेवन, इसका आ रहा है सेवन, हमें लाना वन। यहाँ आ जाइएगा, ये एटीन हो रहे हैं, एटीन का क्या हो जाएगा eight plus one nine, four और फाइव ये भी नाइन हो रहा है, नाइन को आप छोड़ सकते हैं, जीरो या नाइन लिख सकते हैं। यहाँ पे आ जाइएगा, ये छः चार दस एक और सात और एक आठ, आठ और छः चौदह, यानी पाँच और पाँच दस, इसका एक आया। आप देखिएगा किसी और का भी अगर एक मिलेगा तो मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा। यहाँ पे आ जाइएगा, ये फाइव है ही, ये नाइन हो गया, देखिएगा ये eight four plus four plus one nine हो गया, नाइन को आप छोड़ सकते हैं, छः और पाँच ग्यारह का दो, सबका डीएस अलग अलग आया है। तो जिस यहाँ डीएस जिसका वन आया था और यहाँ पर वन आया सी का, तो जिसका जो जवाब होगा वो सी वाला ही हो जाएगा। तो इस प्रकार के जो कैलकुलेटिव क्वेश्चन होते हैं आप उनको ऐसे कर भी सकते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि अभी दो नंबर में हम मान लीजिए कि किन्हीं दो ऑप्शन के वन ही डी सम हो जाता, तो फिर ये हमारा डीएस वाली जो ट्रिक है वो काम नहीं करेगी, फिर हम लास्ट डिजिट देखते या लास्ट टू डिजिट देखते उससे भी करते। तो ये हमारा यहाँ पर लग गया। हमको 160, 720 और 400 का मासा फाइंड करना है। देखिएगा कैसे, एक तो बेसिक मेथड होता है कि आप उन सबके फैक्टर कर लीजिएगा और इनका मासा निकल आएगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, आप देखिएगा इनके जब फैक्टर करेंगे थोड़ी लेंथ ही निकलेंगे। आप देखें ध्यान से, जीरो सभी में है तो हम जीरो थोड़ी देर के लिए अगर हटा दें तो ये रह जाएगा हमारा 16, ये रह जाएगा 72 और ये रह जाएगा 400, ओ 40।
आप ध्यान से देखें, इनका मौखिक निकाल सकते हैं मासा, यानी एट आ रहा है। एट ही एक ऐसा नंबर है जिनकी टेबल में ये तीनों नंबर है, ये ग्रेटेस्ट नंबर एट ही है। एट से बड़ा अगर आपके पास कोई नंबर हो तो बताइएगा जिसकी टेबल में ये तीनों नंबर आते हो, नहीं है ना। तो इनका अभी इनका फिलहाल में एलसीएम हो गया, वो एचसीएफ हो गया है एट, लेकिन हमें तो इनका बताना था, तो हमने एक जीरो वहाँ हटाया था, आप एक जीरो इसके साथ लगा दीजिएगा एट्टी। तो जो गिवन नंबर है उनका एचसीएफ आ गया है एट्टी। ऐसे फाइंड कर सकते हैं, हमने कोई फैक्टर नहीं किए। पाँच सौ बीस का पचहत्तर परसेंट क्या होगा? पचहत्तर परसेंट का मतलब होता है थ्री बाई फोर, तो आप five hundred twenty into directly three by four कर सकते हैं, या सेवेंटी फाइव और हंड्रेड लिखे थोड़ी कैलकुलेशन बड़ी हो जाएगी। अब ये फोर से कटिंग करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ तीस, एक सौ तीस का इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो ये हो जाएगा तीन सौ नब्बे। इसमें जो भी तीन सौ नब्बे वो ही आपका जवाब है। आप इनको नोट डाउन कर सकते हैं और समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं। इसमें हमको गिवन है कि ए की आय यानी ए की जो इनकम है वो बी से 25 परसेंट कम है। ए व्यक्ति की इनकम बी व्यक्ति से 25 परसेंट कम है। कहने मतलब ये है अगर बी सौ रुपये कमाता है तो ए सेवेंटी फाइव कमाता है। इसका पहली लाइन का ये मतलब हुआ। तो फिर आप ये बताइएगा फिर बी की इनकम ए से कितने परसेंट अधिक है। अब तुरंत ये तो नहीं कहा जा सकता है कि जब ए की इनकम बी से 25 परसेंट कम है तो बी की इनकम ए से 25 परसेंट अधिक होगी। नो, ये तो नहीं कह सकते ना। अब आप ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए क्या करेंगे, बेसिक मेथड में तो काफ़ी लंबा निकलता जाके आपको हम बताते हैं सीपीआर। सीपीआर का मतलब होता है कांस्टेंट प्रोडक्ट रेशियो। एक चीज़ अगर बढ़ेगी तो दूसरी घटेगी। कैसे, थोड़ा समझ लीजिएगा। मान लीजिएगा हमारे पास 15 इंटू फोर भी तो 60 है, ठीक है। अब आप इसको देखिएगा, 15 को आप 6 कर दीजिएगा और 4 को 10 कर दीजिएगा, तब भी 60 है। एक वैल्यू को हम घटा रहे हैं तो दूसरी को हमको बढ़ाना पड़ेगा इसको कांस्टेंट रखने के लिए। अभी आप इसको और कम करके यहाँ पर 4 कर दीजिएगा, इसको 15 कर दीजिएगा, तब भी देखो 60 है। तो ये नंबर एक जैसे जैसे कम होता जाएगा तो एक नंबर वैसे वैसे बढ़ता जाएगा। तो इनमें एक रेशियो होता है कि एक रेशियो नंबर को किस रेशियो से कम करें तो दूसरा नंबर किस रेशियो से बढ़ेगा, या एक नंबर को किस रेशियो से बढ़ाएं तो दूसरे नंबर की जो घटने की या रेशियो है वो क्या होगा। आपस में इनमें बहुत अच्छा एक रिलेशन होता है। देखिएगा क्या होता है, अब इस पर हम चर्चा बाद में कभी करेंगे, अभी तो आप केवल ये समझ, अगर हमारी वैल्यू जो इंक्रीज होने वाली वैल्यू अगर ए अपॉन बी है, अगर इंक्रीज होने वाली वैल्यू, बढ़ने वाली वैल्यू जो है वो इस रेशियो में है कि ए अपॉन बी की फॉर्म में है, तो कम होने वाली value A upon A plus B की फॉर्म में होगी, ये वैल्यू कम होने वाली होगी।
तो जब भी परसेंटेज की बात की जाए तो आप उसे फ्रैक्शन में चेंज कर लें। कैसे? उन्होंने कहा, लेकिन यहाँ पर हमसे ये कहा गया है कि कम होने वाली, तो हमें अगर कम होने वाली वैल्यू गिवन है तो बढ़ने वाली वैल्यू फाइंड कर लेंगे, अगर बढ़ने वाली वैल्यू हमको गिवन है तो कम होने वाली वैल्यू फाइंड करनी है। लेकिन यहाँ कम होने वाली वैल्यू उन्होंने 25% दी है, तो 25% को जब फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो ये आ जाएगा आपका वन अपॉन फोर। तो वन अपॉन फोर का मतलब क्या है? वन अपॉन फोर का मतलब है one upon one plus three. इस कैटेगरी के अनुसार देखिएगा ध्यान से, ए और ए, वन और वन सेम होने चाहिए। तो ये कम होने वाली वैल्यू है, तो भैया फिर बढ़ने वाली वैल्यू कौन रही होगी? वन अपॉन थ्री। अगर हम इस सीपीआर के अनुसार चलेंगे तो इंक्रीज होने वाली वैल्यू वन अपॉन थ्री होगी और डिक्रीज होने वाली value one upon one plus three that is one upon four twenty five हो जाएगा। तो वन अपॉन थ्री का परसेंटेज रेसिप्रोकल वैल्यू क्या होती है? थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री या thirty three whole one upon three. अगर किसी व्यक्ति की इनकम ट्वेंटी फाइव परसेंट से घट रही है तो जो दूसरे जिसकी बढ़ रही है वो थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री या thirty three whole one upon three के रेट से बढ़ रही होगी। इस प्रकार से इसको फाइंड करेंगे तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी सही, आप समझ सकते हैं। अगला दिया गया है कि आठ परसेंट की वार्षिक साधारण ब्याज की दर से पंद्रह सौ रुपये का चार साल का एस आई कितना हो जाएगा? सिंपल इंटरेस्ट, यानी एस आई इक्वल टू होता है पी आर टी अपॉन हंड्रेड, ज़्यादा उसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं, इतना तो लर्न हो ही जाएगा कि S I is equal to P R T upon hundred. इसमें चार टर्म है, आपसे कोई तीन दिए होंगे और एक पूछ लिया जाएगा, और लगभग कंपटीशन में एक नंबर का क्वेश्चन आ ही जाता है। तो पी हमारे पास है पंद्रह सौ, आर दिया है एट और टी दिया है फोर ईयर और अपॉन हंड्रेड कर दीजिएगा, लीजिए निकला है, दो जीरो कट गए, पंद्रह चौको साठ, सिक्सटी हो गई, और सिक्सटी का मल्टीप्लाई जब एट के साथ करेंगे तो एट फोर या वो एट सिक्स एट या फोर्टी एट, यानी चार सौ अस्सी। तो इसमें चार सौ अस्सी का एक ऑप्शन है। तो इस प्रकार से हम इन दो क्वेश्चन को भी कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये दोनों ये क्वेश्चन वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स तक हमारी समझ में आए होंगे। आप हमारे चैनल को शेयर करें, लाइक करें, बस सब्सक्राइब करें। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।